गाइज नमस्कार, आपके अपने YouTube channel tech to help में तमाम लोगों का स्वागत है। गाइज आप देख रहे हैं नासिक मंडी फाइनल प्याज भाव। लास्ट आज 9 जुलाई 2021, आज का टुडे रिपोर्ट नासिक में कितना तेजी कितना मंदी हुआ है, आज प्याज कहां तक नीलामी हुआ है और प्याज में क्या दिख रहा है नरमी, गाइज हम देखेंगे आज। किसान भाइयों और व्यापारी भाइयों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर ले और एक लाइक जरूर करें ताकि वीडियो मैं डेली का डेली अपलोड करूं। आप देख रहे हैं नासिक में लास्ट कितना तक नीलामी हुआ है, आज लास्ट मात्र कितना तक नीलामी हुआ है, क्यों नरमी देखने को मिल रहा है प्याज में। गाइज नासिक मंडी हो चाहे या इंदौर मंडी हो, नरमी क्यों देखने को मिल रहा है, कारण ये मैं बताऊंगा गाइज। तो चलिए हम आज का वो सबसे पहले लिस्ट देख लेते हैं, क्या क्या भाव आज बिका है, लास्ट तक नीलामी हुआ। देख रहे हैं गाइज आज का लिस्ट यहाँ पे जारी है। आज तारीख है नौ सात दो हज़ार इक्कीस। यहाँ पे ओनियन अगर बात करें महाराष्ट्र का, तो महाराष्ट्र में नासिक मंडी में एक्स्ट्रा में सुपर में एक दो लाख तेईस सौ तक बिका है। बिग साइज इक्कीस सौ से बाईस सौ। जो मुकुल साइज है, जो सबसे ज़्यादा मुकुल मीडियम में बिकता है, वो 1900 से लेकर 2000 और 1700 से लेकर 1800 मीडियम बिक रहा है, जो कि 80 परसेंट क्वालिटी मीडियम क्वालिटी का माल आ रहा है गाइज। गोल्टा की बात करें तो 1600 से 1700, गोल्टी 1200 से 1400, चोपड़ा बिग 1200 से 1400, जोड़ा बिग जो बिक रहा है 800 से 900, एवरेज क्वालिटी का माल 1200 से 1500। लोकल ओनियन की बात कर ले तो बेस्ट क्वालिटी का 2000 से 2100 और एवरेज क्वालिटी का माल 1200 से 1500 का बीच बिक रहा है गाइज, जो कि 80 परसेंट माल एवरेज क्वालिटी का आ रहा है। जो अच्छे क्वालिटी में बिल्कुल नहीं आ रहा है, बिल्कुल कम पत्ते में आ रहा है गाइज। ये नासिक मंडी हो चाहे इंदौर मंडी हो। पोटैटो की बात कर ले तो पोटैटो 1300 से लेकर 1400 रेट बिक रहा है। आगरा पोटैटो तो गाइज, गुजरात पोटैटो की बात कर ले तो 900 से लेकर 1100 रुपये प्रति क्विंटल बिक रहा है। अगर लहसुन की बात कर ले तो गोला में जो बिक रहा है सुपर में 8000 से पचासी सौ, जो लड्डू में बिक रहा है पचपन सौ से छः हज़ार, एक्स्ट्रा मीडियम में पाँच हज़ार से लेकर पचपन सौ, स्मॉल में पच्चीस सौ से तीन हज़ार, कल्ली जो बिक रहा है छुट्टा लहसुन पच्चीस सौ से तीन हज़ार। गाइज लहसुन में कुछ नरमी देखने को मिल रहा है गाइज। यहाँ पे गर्लिश लहसुन में यहाँ पे पचासी सौ तक बिका है, जो कि नौ हज़ार दस हज़ार तक भी बिका था कल की मुकाबले। गाइज अगर हम प्याज की बात कर ले गाइज, तो किसान भाइयों व्यापारी भाइयों, प्याज जो अच्छे क्वालिटी के नहीं आ रहा है, इसलिए नरमी देखने को मिल रहा है। कुछ बारिश का भी कारण है, कुछ कोरोना वायरस के भी कारण है। बहुत सारे ऐसे मंडियों में नियम लग चुका है कि जिस डिस्ट्रिक्ट में मंडी है उसी डिस्ट्रिक्ट का जो भी किसान है वो माल ले जा सकते हैं। कारण यह भी एक बहुत बड़ा है गाइज। और प्याज अच्छा क्वालिटी नहीं आने के कारण भी प्याज में नरमी देखने को मिल रहा है। प्रतिदिन मार्केट बिल्कुल स्लो चल रहा है प्याज की बात करें तो गाइज। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो में गाइज। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।